सब्सक्राइब कीजिए pigeonmasti चैनल को और पास में बने बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप लोग? सो गाइस आज भाई आप देख सकते हो छत भी पूरा गीला गीला हो रखा है, अभी भी बादल वादल लगे हुए हैं, ठीक है। मतलब बारिश अभी हुई थी, अभी इस समय शाम के समय थोड़ा बंद हो गई है, लेकिन बादल वादल बहुत ज़्यादा लगे हुए हैं, लग रहा है दोबारा से बारिश चालू होगा। सो गाइस हमारा आज का टॉपिक है कि हमारे कुछ भाई लोग हैं जिनका Comments aarhaa tha कि भाई हम लोगों ने अभी न्यू कबूतर पालने का स्टार्टिंग किया है, हमारे पास न्यू कबूतर है और हमारे मतलब आसपास में और बहुत सारे लोग हैं, एक आध लोग हैं जो कबूतर पालते हैं और उनके पास हमारे से ज़्यादा कबूतर हैं, उनके पुराने कबूतर हैं। तो हम लोग जब कबूतर अपने ट्रेन करते हैं, अपने छत पे सेट करते हैं, तो वो लोग अपने कबूतर उड़ा देते हैं या फड़क दे के उतार लेते हैं, या फिर हमारे कबूतर जो हैं उनके छत पे चले जाते हैं। तो ऐसा हम क्या करें जिससे कि हमारे कबूतर उनके पास ना जाएं, ठीक है। सो गाइस सबसे पहली चीज़ तो आप ये चीज़ समझ लो कि अगर आपके पास कोई भी पुराना कबूतर नहीं है, आपने स्टार्टिंग किया है कबूतर पालने का, तो चाहे आप कबूतर ज़्यादा ला लो या कम ला लो, भाई रिस्क तो रहेगा कि उनमें से कुछ कबूतर निकल जाएं या किसी और के पास चले जाएं, ठीक है। आप गाइस ऐसा सोचोगे कि उनमें से एक भी कबूतर मतलब जाए ही ना, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट है कि चला ही जाए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन गाइस ये चीज़ है भाई कि अगर आपने स्टार्टिंग किया है कबूतर पालने का और आपके इलाके में कुछ लोग हैं जो कबूतर पालते हैं, तो गाइस थोड़े चांस होता है कि उनके पास कबूतर चले जाएँ, ठीक है। सो मतलब ऐसा कोई तरीका नहीं है कि आप एकदम हंड्रेड परसेंट कर दो अपने कबूतरों को कि एक भी कबूतर जाए ही ना, ठीक है। उनमें से भाई कुछ कबूतर कच्चे भी होंगे जो चले जाएंगे, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं आपको बताता हूँ गाइस, कभी भी अगर आप कबूतर पालने की स्टार्टिंग करो तो सबसे पहले कोशिश ये किया करो कि जो उधर आसपास बंदे कबूतर पालते हैं उनके साथ में भाई रिलेशन अपना अच्छा रखो, ठीक है। क्योंकि ये भाई हकीकत में आपको बता रहा हूँ कि आप चाहे कितना भी कुछ भी कर लो, ठीक है, लेकिन अगर आप अपने आसपास वाले बंदों से मतलब अच्छे रिलेशन में नहीं रहोगे, उनसे दुश्मनी लेके रहोगे, तो आपको भी बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगा। और गाइस जब आप उनसे अच्छे बिहेवियर नहीं करोगे, अच्छे से बात नहीं करोगे, मतलब एक तरीके से दुश्मनी टाइप में लेके रहोगे, तो वो बंदे भी भाई आपको मतलब बहुत ज़्यादा वो करेंगे, आप वो मतलब टारगेट लिए रहेंगे कि इस बंदे का कबूतर जब भी उड़े तो भाई इसके कबूतर को फड़क देना है और इसको अपने छत पे बुलाना है, ठीक है। सो गाइस हमेशा याद रखना, कभी भी जहाँ भी कबूतर पालना तो अपने इलाकों वाले बंदों के साथ भाई अच्छे रिलेशन रखना, ठीक है। क्योंकि जो बंदे पुराने कबूतर पाल रहे हैं और उनके कबूतर काफ़ी टाइम से उनके पास हैं, तो गाइस ये बात हकीकत बात है, आप चाहे जो कर लो, आपके कुछ ना कुछ कबूतर गाइस उनके छत पे जाएंगे ही जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप यही रिलेशन उनके साथ अच्छे रखते हो, मतलब थोड़ी बहुत मतलब उनकी कुछ हेल्प कर देते हो, चाहे कुछ भी अच्छे से उनके साथ बात करते हो, या फिर आप खुद सामने से बोल दे रहे हो कि भाई मैं कबूतर पाल रहा हूँ, लेकिन अगर तेरे कबूतर आ रहे हैं तो मैं हंड्रेड परसेंट रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। मतलब रिलेशन एक टाइप से आप बहुत अच्छा रख रहे हो उनके साथ, बिहेवियर आपका बहुत अच्छा है। तो गाइस अगर मान लो आपके कुछ कबूतर उनके पास चले जाते हैं तो भाई वो रिटर्न कर देंगे और आपके कबूतर उड़ेंगे तो गाइस उन्हें भी ऐसा लगेगा भाई ये तो अपना दोस्त है, अपना दोस्तार है, इसके कबूतर को क्या फ़र्क देना। और गाइस वो लोग भी आपको पूरा खुल के सपोर्ट करेंगे, ठीक है। मान लो अगर किसी का अजनबी कबूतर आता है तो मैं ये नहीं बोलता कि आप उन कबूतरों को मत उतारो या फिर मत फड़क दो। अगर गाइस आपको पता नहीं है किसका कबूतर है, आपको लगता है ये किसी और का कबूतर है, तो हाँ भाई अगर वो उतर जाता है तो उसको आप पकड़ सकते हो। लेकिन अगर वो आपके आसपास वाले बंदों का कबूतर रहता है तो आप भाई खुशी खुशी उन बंदों का कबूतर रिटर्न कर दिया करो, ठीक है। क्योंकि देखो कभी भी भाई ताली जो है एक हाथ से नहीं बजती। अगर आप दूसरे के कबूतर रिटर्न करोगे तो जिस बंदे के कबूतर रिटर्न करोगे तो गाइस इतना तो हंड्रेड परसेंट फिक्स है भाई कि वो भी आपके कबूतर रिटर्न कर देंगे, ठीक है। अगर मान लो आपके कबूतर दूसरे के पास चले गए, वो रिटर्न नहीं दे रहा है, ठीक है, लेकिन गाइस आप उससे ऐसा मत सोचो कि भाई कि अब इसको इसके कबूतर को भी फड़क देना है बार बार, क्योंकि देखो आप जो है नया शुरुआत कर रहे हो, आपको ये चीज़ बिल्कुल नहीं सोचना। अगर उसके कोई बच्चा आ गया, कोई नया कबूतर आ जाता है तो आप खुशी खुशी सामने से बोल दो भाई अपना तू कबूतर ले जा, मेरे को नहीं चाहिए, ठीक है। तो गाइस उस बंदे को भी लगेगा हाँ यार ये बंदा बहुत सही है, मेरा कबूतर इसने अपने आप रिटर्न कर दिया, ठीक है। तो गाइस वो लोग भी आपको पूरा खुल के सपोर्ट करेंगे। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आप बिहेवियर जो है अपना अच्छा बिहेवियर बना के रखना अपने आसपास इलाके में, जिससे कि आपको पूरा सपोर्ट मिल सके, ठीक है। अब गाइस मैं आपको बताता हूँ कि आपके कबूतर मतलब आपने सारे ही नए कबूतर हैं और आपको मतलब कुछ अच्छे से सेट करना है उनको, तो देखो, और आपके पास कम कबूतर हैं तो गाइस देखो अगर आपको मतलब ऐसा है कि आपके कबूतर कहीं नहीं जाएं तो आप अपने छत पे भाई नेट लगा दो, ठीक है, नेट लगा दो गाइस, यही एक रास्ता है जिससे कि आप अपने मतलब हंड्रेड परसेंट में से समझ लो नाइन्टी फाइव परसेंट ऐसा हो जाएगा कि आपके कोई कबूतर ना जाए किसी और के पास, ठीक है। आपके सारे ही नए कबूतर है तो भी गाइस आप नेट लगा दो और नेट लगा के कम से कम उनको तीन चार महीने तक उस नेट के अंदर ही रखो, क्योंकि भाई जब वो नेट के अंदर इधर उधर फड़क करेंगे तो उनको तीन चार महीने में पूरी आदत हो जाएगी उस छत की और वो उस छत को छोड़ के कहीं भी नहीं जाएंगे। आपके पास चाहे जितने भी कबूतर हैं, चार कबूतर हैं, दस कबूतर हैं, ठीक है। और गाइस कभी भी मैं आपको यही एडवाइस करूँगा, अगर आप नए बंदे हो तो आप कम से कम दस कबूतर लाना ही लाना, ठीक है। अगर अगर मान लो आपके इलाके में भाई कोई कबूतर नहीं पालता है तो आप एक जोड़ी दो जोड़ी से भी शुरुआत कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपके इलाके में कुछ बंदे कबूतर पाल रहे हैं, उनके पास ज़्यादा कबूतर हैं, वो लोग उड़ा रहे हैं, तो गाइस आप दस कबूतर कम से कम लेके आना और उनको भाई पूरा टाइम देना, जल्दीबाजी बिल्कुल मत करना।
पूरा टाइम देना उनको। और अगर आप नेट लगा देते हो ना भाई, तो यकीन मानो नेट में गाइस कबूतर सेट करना बहुत आसान होता है। क्या है, अगर आपने पर कैच कर दिया या फिर पर बांध के रखा तो गाइस आइडिया नहीं लग पाता। नए बंदों को क्या है, हम लोग को क्या गाइस आइडिया लग जाता है कि हाँ भाई अब ये कबूतर छत पे घुल मिल गया है, अपने पुराने कबूतर के साथ घुल मिल गया है। लेकिन जो नए बंदे होते हैं वो लोग नहीं समझ पाते कि छत को पहचाना है कि नहीं ये, और पुराने कबूतर तो उनके पास होते नहीं, तो ये सवाल ही नहीं है कि पुराने कबूतर के साथ घूम मिला उला है कि नहीं, ठीक है। तो गाइस सबसे अच्छा रास्ता यही है कि अगर आप नया कबूतर लाते हो तो थोड़ा सा और एक्सपेंस कर दो, जो नेट आता है नेट जाली, वो आप अपने छत पे पूरा लगा दो अच्छे से, थोड़ा सा हाइट दे के, ठीक है, जिससे कबूतर जो है आपके छत पे पूरा फड़क सकें। और गाइस जितना ही आपके कबूतर आपके छत पे फड़केंगे, जैसे तीन चार महीना उसके अंदर रह लिए, उसके बाद आप अपना नेट हटा दो, उसके बाद भाई यकीन मानो उसमें से 95% चांस है कि आपका एक भी कबूतर किसी के पास नहीं जाएगा। भले वो आपके पास 10 कबूतर हो और अगर आपके अगल-बगल वालों के पास 50 कबूतर ही क्यों ना हो, क्योंकि भाई वो 10 के 10 कबूतर 3-4 महीने से सिर्फ और सिर्फ आप ही के छत को देख रहे हैं, आपके छत को पे बैठ रहे हैं, फड़क रहे हैं, आसपास का इलाका देख रहे हैं, उन्हें भी आइडिया लग गया है कि हाँ भाई उधर उधर छत है, उधर भी दूसरे कबूतर रहते हैं, लेकिन हमें वहाँ नहीं जाना। ये सब कुछ गाइस आइडिया लग जाएगा। तो एक यही रास्ता है, अगर आपके आसपास वाले सपोर्ट आपको नहीं करते हैं या फिर कुछ वो नहीं करते हैं, तो आप सबसे बेस्ट यही करो कि आप 10 कबूतर से शुरुआत करो कभी भी और अपने छत पे जो है नेट लगाओ, ठीक है। और गाइस नेट लगाने के बाद भी देखो, एक तो आप कबूतर बांध के रखोगे, पर कैच करके रखोगे तो आप उन्हें फड़का नहीं पाओगे, और नेट में रखोगे तो आप उन्हें ऊपर नीचे दाना में पे कराओगे, इधर उधर वो फड़केंगे, तो बहुत जल्दी आपके कबूतर सेट हो जाएंगे। तो गाइस मैंने आपको ये चीज़ बता दिया भाई आपको कैसे सेट करना है कबूतर कबूतर को। और मैं भाई आप उन भाइयों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो लोग मतलब पहले से कबूतर पाल रहे हैं, जिन्हें थोड़ा नॉलेज है, भाई अगर आप लोग के इलाके में अगर कोई बंदा कबूतर पालता है तो मतलब मुझे भी गाइस पता है कुछ बंदे मतलब बहुत ज़्यादा एटीट्यूड वाले होते हैं, तो वो ठीक है भाई, मतलब ऐसा होता है कि वो लोग में मतलब कुछ ज़्यादा ही घमंड टाइप में होता है, एटीट्यूड होता है, मतलब कुछ कुछ ऐसे बंदे होते हैं जो अभी भाई कबूतर लाया नहीं है और फेंकी बहुत ज़्यादा मारने लगते हैं, तो ठीक है भाई, मतलब पहले से ही बोलने लगते हैं भाई कि अब देखता हूँ तेरे को, फलाना ठेकाना, तेरे कबूतर आएंगे दूंगा नहीं। तो गाइस उनके कबूतर अगर आता है तो ठीक है, लेकिन अगर कोई नया बंदा कबूतर पाल रहा है, ठीक है, और वो आपसे अच्छे से बात कर रहा है, अच्छा बिहेवियर रख रहा है, तो गाइस आप लोग पूरा फुल सपोर्ट उन लोगों को किया करो, ठीक है। क्योंकि देखो कबूतरबाजी क्या है, लोगों को लगता है कि इस शौक को ज़्यादा लोग नहीं करते हैं, ठीक है, लेकिन भाई ऐसा नहीं है। आप लोग, हम लोग जितने भी लोग ये शौक को कर रहे हैं तो भाई उसका पूरा सपोर्ट किया करो कि हाँ भाई ये भी कबूतर पाल रहा है, हम भी कबूतर पाल रहे हैं। तो ऐसा नहीं कि उसके साथ में दुश्मनी रखना है चाहे कुछ भी, पूरा जम के सपोर्ट किया करो, ठीक है। उसको आप सामने से ही बोल सकते हो कि भाई कोई भी दिक्कत आए, तेरे को कोई कुछ ना समझ आए तो मेरे से पूछ ले, या फिर तेरे कबूतर आ जाएँ तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं तेरे को रिटर्न कर दूंगा, ठीक है।
अगर गाइस आप उनको ऐसे करके सपोर्ट करोगे तो भाई वो बंदे भी जो हैं, जो नए शुरुआत के हैं, वो भाई आपकी बहुत ज़्यादा बात मानेंगे और उन्हें भी लगेगा नहीं भाई ये बंदा बहुत सही है, ठीक है। अगर आपको मान लो फ्यूचर में कोई भी उनसे हेल्प चाहिए होगी तो वो लोग भी भाई डेफिनेटली है कि वो लोग आपके हेल्प करेंगे, ठीक है। तो आप लोग से यही रिक्वेस्ट है मेरी कि आप लोग भी जो बंदे कबूतर पालने की शुरुआत करते हैं आपके इलाके में भाई उनके कबूतर आप लोग ना पकड़ा करें, या फिर वो लोग जब अपने कबूतर को ट्रेन कर रहे हैं तो उस समय अपने कबूतर ना उड़ाओ। हाँ भाई वो टाइम है आपका भी कबूतर खोलने का, खोल दो, लेकिन अगर बाई चांस कबूतर उनके आ जाते हैं चाहे कुछ भी, तो उनके कबूतर भाई आप लोग खुशी खुशी रिटर्न कर देना, ठीक है। तो मेरा गाइस काम था एडवाइस देना, मानना ना मानना अब आपके ऊपर है, ठीक है। और गाइस उन लोगों को मैं यही बोलना चाहूँगा कि अगर आपके इलाके में बहुत सारे लोग कबूतर पालते हैं तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक यही रास्ता है कि आप कम से कम दस कबूतर लेके आओ और नेट लगा के उन्हें अच्छे से ट्रेन करो, ठीक है। और गाइस जितना हो सके उतना भाई बिहेवियर अच्छा रखना अपने इलाके में, तभी भाई आपको ये शौक़ करने में मज़ा आएगा। अगर आप बिहेवियर अच्छा नहीं रखते हो, दुश्मनी करते जाते हो, तो ये शौक़ मैं आपको दावे के साथ बोल सकता हूँ गाइस आप ज़्यादा दिन तक नहीं कर पाओगे और आखिर में आप बोलोगे छोड़ो यार नहीं पालना है, ठीक है। और गाइस अगर आपके कबूतर एक आध कबूतर इधर उधर चले जाते हैं और कोई बंदे नहीं देते हैं तो भी अपसेट ना हुआ करो, सोच लिया करो हाँ भाई चलो एक आध निकल गए हैं, ठीक है। गाइस स्टार्टिंग में आपके एक आध कबूतर निकलेंगे, लेकिन जब आपके समझ लो आपने दस कबूतर लाए जिसमें से तीन कबूतर निकल गए और सात कबूतर आपके छत पे सेट हो गए, तो गाइस आगे चल के उनके बच्चे भी आपके पास आ जाएंगे और कबूतर बढ़ जाएंगे और उसी सात कबूतर कबूतर से गाइस और बहुत सारे लोगों के आपके पास कबूतर आ जाएंगे और वही सात कबूतर से आपके पास क्या पता मतलब अनगिनत कबूतर हो जाएंगे, ठीक है। सो गाइस कभी भी मतलब स्टार्टिंग में अगर आपका कबूतर चला जाता है, और पेशेंस रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है भाई। स्टार्टिंग वाले बंदों को मैं बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा मतलब वो लोग जो हैं हमारी वीडियो देखते हैं चाहे कुछ भी देखते हैं, सोचते हैं कि भाई ये बंदे ने दो दिन में पर खोल दिया, एक हफ्ते में पर खोल दिया तो हम भी खोल दें। भाई हम लोग जो हैं हमें टाइम हो गया बहुत टाइम से कबूतर पालते हुए, हमारे पास मतलब ऐसे कबूतर हैं जो चाहे जो हो जाए हमारे छत छोड़ के नहीं जाएंगे, चाहे कितना मौसम ख़राब हो जाए, चाहे जि-, कोई जितना फ़र्क दे ले, ठीक है। ये चीज़ आप समझा करो कि हम लोग को टाइम हो गया, हमारे पास कबूतर हैं, हमें थोड़ा एक्सपीरियंस है। लेकिन अगर आप लोग स्टार्टिंग किए हो तो आपके पास नॉलेज कम है, उसका एक्सपीरियंस भी नहीं है और आपके जितने भी कबूतर हैं वो सारे नए हैं, तो आप लोग जल्दीबाजी ना क्या करो, पूरे अच्छे से ही कबूतरबाजी का शौक़ क्या करो और जितना हो सके गाइस उतना जो है अपने कबूतरों को अपने छत पे रखा करो। ये नहीं कि एक महीना हो गया तो उसको लगे उड़ाने। अगर आपके इलाके में कोई कबूतर नहीं पालता है तो भाई कोई दिक्कत नहीं आएगा, बहुत जल्दी वो लोग आपके छत पे सेट हो जाएंगे, ठीक है।
और कोई अगर पालता है तो गाइस थोड़ा सा मतलब तीन चार महीना उनको नेट के अंदर इधर उधर करो, वो लोग सेट हो जाएंगे, उसके बाद भाई वो कहीं नहीं जाएंगे, ठीक है। सो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, लेकिन अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ठोक देना, चैनल पर नए हो या फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लेना और Comments करके बताना गाइस कि आपको समझ आया कि नहीं। आप लोग जो पूछ रहे थे कि भाई हमने स्टार्टिंग किया, हमारे पास सारे ही नए कबूतर हैं, हमारे अगल बगल में बहुत सारे लोग कबूतर पालते हैं, तो कैसे अपने छत पे सेट किया जा सकता है। तो गाइस एक यही रास्ता है और कोई रास्ता नहीं है, एक यही रास्ता है कि आप उनसे बिहेवियर अच्छा रखो और कबूतर को जो है नेट में रखो कम से कम दस कबूतर, और तीन चार महीने बाद आप उन्हें उड़ा सकते हो, ठीक है। और गाइस अगर आपको कोई और दिक्कत आए तो comment box में बता सकते हो या फिर इंस्टा पे DM कर सकते हो। इंस्टा का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, nd Channel को सब्सक्राइब करना चाहो तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो मिलते हैं फिर से एक और अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।